हेलो गाईज, वलकम बैक टो मा इटूब चैनल और आप सबको स्वागत है मेरे मादुरी डीम्स चैनल में और आज मुझे किसी ने सवाल किया है तो वो सवाल क्या है मैं आप लोग को पढ़के बताती हूं फिर आगे मैं आप लोग से बात करती हूं तो चलिए मैं आप सबको सवाल पढ़के बताती हूं मैं मेरे शादी है नेक्स्ट मंत में मैंने बहुत होम रेमेडिज ट्राई किया तो कुछ नहीं हुआ मेरे बहुत ही पिग्मेटेशन और अनिवेन स्कीन है क्या इस पैक को लगाने से मता हर विक लगाने से मेरा जो पिग तो चलिए में जो इसका अंसर है मैं आप लोगों को बताती है चुली क्या हुआ मैं एक दो महीने पहले एक वीडियो बनाये थी नेचर्स का डिटन पैक ठीक है पैक सच में बहुत ही अच्छा है और जो हमारे अनिवेंट टोन है उसको एक ब्राइटिंग का इफेक्ट दे है और अगर आप बोलोगे कि इससे पिग्मेंटिशन कम हो जाएगा यह तो दिखना बंद हो जाएगा तो मैं पहले आप लोगों बोल देती हूं मैं सची बात बोलूँगी कि नहीं होता है इसमें पिग्मेंटिशन कम नहीं होता है लेकिन अगर आप लगा रहे हो कंटिनि या महिने में एक बात इससे कोई side effect तो नहीं है आप यह लगा सकतो इसकीन में एक glow आता है एक skin का जो uneven tone हो जाता ना वह एक बराबर हो जाता है और अच्छा भी रगता है fresh feel भी होता है स्कीन बहुत ही अच्छा लगता है लेकिन अगर आप कहोगे कि मेरा pigmentation क्या चला जाएगा तो मैं बूलेंगी नहीं मैं कोई भी तसलिय आपको नहीं दूंगी और अगर आपका शादी है next month में तो मैं आपको यही सला देना चाहूंगी कि कोई भी रिक्स आप अभी स्कीन में ना ले आप अपना स्कीन को एक अच्छे से स्कीन डॉक्टर के पास जाहिए दिखाईए और उनको आप बताईए कि next month पे आपका शादी होने वाली है तो उस हिसाब से जो डॉक्टर है आपको सला जरूर देंगे आप अपना मन से कुछ भी मत करने जाहिएगा क् कि शादी नेक्स्ट मत में है ऐसा नहीं है कि चले एक साल बाकी है तो आप रिक्स ले सकते हो बट आभी आप रिक्स मत लीजिएगा क्योंकि आपका शादी का इतना बहुत ज्यादा टाइम ने स्रिप वान मत है लेकिन हां आप होम रेड मेरी जो कर रहे हो और करते जाहिए उससे कुछ साइड इपक्त तो नहीं होगा उल्टा अच्छा ही होगा और नेचर्स का जो टीटन पैक है आप वह भी उस कर सकते हो रेगोलर नहीं महीने में 15 दिन में एक बार उससे भी कोई साइड इपक्त नहीं है उल्टा आपको अच्छा ही होगा लेकिन पिग्मेटेशन नहीं जाता है इसका एक ही हिलाज है आप लीज अच्छे से एक स्कीन डॉक्टर के पास जाहिए सलालीची उनको उनके पास से और खुद के मन से कुछ भी मत करने चाहिएगा यह रिक्सी हो जाएगा कि उसने बोला इसने हो बोला चलो करो तो ऐसा मत करने जाहिएगा कि नेक्स्ट मन में आपका साथी है तो आप एक अच्छे से इसकी डॉक्टर के पास जाहिए और सलालीचे ठीक है और थैंक्यू सोमिया जी आपने मुझे सवाल किया और इसके बारे में चांकारी लेना चाहा तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपको भी यह डाउट था तो जो मैंने किलियर करने के कोशिश की हूँ आप यह वीडियो जरूर दिखीगा और मैं आपको रिकोस्ट करना चाहूंगी कि प्लीज आप इसकी डॉक्टर को जरूर दिखाए और उसी हिसाब से आप चलिए ठीक है तो थैंक्यू सोमाच आपने मुझे सवाल किया मुझे बहुत अच्छा लगा और आप लोग कभी ऐसे कुछ चोटे-मूटे सवाल रहेगा तो जरूर किजिए मैं देने के कोशिश करूंगी तो चलिए मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाइबाइ टेक क्यार मुझे बहुत दे मतलब चार दिन से मतलब से लग रहा है कि मैं इनको जब आप दूँ एक चोटा सा वीडियो बना दू तो बस इसी सिल्सले में मैंने चोटा सा मीनी ब्लब बनाई हूं अगर आप लोग अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए कमन किजिए ठीक है चलिए बाबाए टे किजिए